पर दूसरी सीचाई की अगर आवा सकता है तो 35-40 दिनों के बाद आप कर सकते हैं लेकिन प्राया जो है जो कि बारिस का मौसम रहता है इसमें सिचाई की जरुवत होती नहीं है और ये उपर वाले ही जमीन में लगता है जहाँ पर पानी का जमाब नहीं हो पानी का निकास यथा संभव हो वैसे खेतों में इसकी खेती की जाती है इसमें ये भी बहुत ही इंपोर्टेंट चीज है कि कोई भी पौधा अगर आप लगा रहे हैं खासकर के सरगोजा की पौधा बुगाई कर रहे हैं तो इसमें उर्बरक प्रती हेक्टेयर जो है पौधे भी स्वस्त रहेंगे और जिसके कारण उत्पादन आपका ज्यादा होगा अगर आपकी मीटी अमलिये है ये तो मैं पहले भी कई बार प्रोग्राम में मैं बता भी चुका हूं किसानों को कि जब भी आप उर्बरक या दूसरे चीजों का परियोग करते हैं तो आप अपने खेत की मीटी को जांच जरूर करवाएं ये भारत सरकार एबम राज सरकार द्वारा यूजना भी चल रही है कि आप अपने खेतों की मीटी को जांच करवाएं और उसमें जो उपलब्द पोशक तत्म आता है और जो आपका सभी फसल का अलग-अलग requirement होता है उर्बरक का तो वो दोनों को आप देख लें कि आप में कितना पोशक तत्म उपलब्द है और उसको माइनस करकर के आप उर्बरक का इसमें परियोग आप करें तो ज्यादा उचीत होगा अब रही बात की जारखंड की जो उपर वाली जितनी भी जारखंड की है maximum मिटी जो है अमलिय होता है तो अमलिय से जो है neutral करने के लिए किसान भाई से हम यह अनुरोद करेंगे कि प्रती हेक्टियर जो है जो बुझा हुआ चुना जिसको डोला माइट भी बोलते हैं डोला माइट का उपियोग जो है अपने खेतों में करें और तीर से तीन से चार कुईंटा प्रती हेक्टियर के दर से अपने खेतों में डाले ताकि जो है अगर आपके खेत में अमलियत आ रहेगा तो जो भी पोशक्तत्व आप उपर से देंगे या आपके मीटी में जो उपलब पोशक्तत्व है वो पौधा ग्रहन नहीं कर पाएगा जिसके कारण जो है पौधे में बढ़वार नहीं होगा उ इन फसलों में तो उसको दूर करने के लिए सरपर्थम दो वार इसकी निकाई गुडाई करना चाहिए जिसमें 30-35 वार 25-45 दिनों के बाद और 40-45 दिनों के बाद अगर ये निकाई गुडाई नहीं कर पाते हैं तो बजार में जो है केमिकल दवा भी उपलब्द है एट्राजीन करकर के उसको जो है एक किलोग्राम प्रती हेक्टेर के दर्सी अपने खेतों में बुआई के पहले उसको डाले जिसे जो है खरपतवार नियंतरन हो जाता है